Hello मेरे प्यारे दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? आप सभी का स्वागत करता हूं आप सभी के प्यारे से परिवार, आपके अपने परिवार quick tricks by Sahil sir पे। आज हम करने वाले हैं Sahil Express pipe and cistern part number three हम कवर अप करने वाले हैं। काफी कुछ अब सीखने को मिलने वाला है आपको। आइए शुरुआत करते हैं आज के इस खूबसूरत से सेशन की। आपके टेलीग्राम चैनल है maths by Sahil sir, quick tricks by Sahil sir official, जहां पर आपको फ्री पीडीएफ मिल जाती है और सफलता का कोई शॉर्टकट नहीं होता। अच्छा कंटेंट पढ़िए, क्वालिटी पढ़िए, topic by topic syllabus cover करिए, सिलेक्शन हो जाएगा। ठीक है, इसी चीज को आगे ले जाते हुए आरआरबी बैच आप लोगों को सभी को ज्वाइन करना है। आप सभी बैच जब आरआरबी बैच ज्वाइन करेंगे तो उसमें मैथ, रीजनिंग, जीके, जीएस सारे फाउंडेशन बैचेस और आपको बहुत सारी चीजें ऐसी मिलने वाली हैं जो आपके लिए बेनिफिशियल होने वाली हैं। तो RRB batch is the one of the best batch जहां पर आपको हर एग्जाम की तैयारी करनी है, एक ही बार ही पैसा खर्च करना है, उसके बाद आपके सारे एग्जाम की तैयारी इससे हो जाएगी। इसी तरह से अपना मैथ फाउंडेशन बैच है, जिसको केवल मैथ ही मैथ पढ़नी है, मैथ कमजोर है जिसकी, तो वो मैथ फाउंडेशन बैच से जरूर जुड़े। बहुत सारी चीजें अभी बाकी हैं और बहुत अच्छे तरीके से कराई जा रही हैं। आप अपने एप्लीकेशन से जुड़िए, quick tricks by Sahil sir application से, और हमारे बैचेस से जुड़िए। टेस्ट सीरीज के लिए quick tricks test series application पर रेलवे, एसएससी सभी की टेस्ट सीरीज आप ले सकते हैं। हरीश एक्सप्रेस नौ बजे, आकाश एक्सप्रेस दस बजे, Sahil Express ग्यारह बजे। टॉपिक वाइज प्रिपरेशन भी आप लोगों की चल रही है। साथ के साथ तीन बजे, छह बजे और दस बजे एक डीपीपी प्रोग्राम भी चालू कर रखा है, जिसे हम डेली प्रैक्टिस प्रोग्राम कहते हैं। इसमें आपको catch the math, catch the reasoning, catch the science देखने को मिलता है। तीन बजे कैच the math होता ही है, आप रेगुलर पढ़ रहे होंगे। आप लोगों के लिए सात अप्रैल यानी कि संडे को, संडे को ग्यारह बजे मैं आप लोगों के लिए एक बूस्टर प्लान लेकर आ रहा हूं। ये session specially for ALP students है, बाकी और स्टूडेंट्स का इस सेशन से कोई लेना देना नहीं है। क्यों? क्योंकि ये उन्हीं के लिए ही एक बूस्टर प्लान है। ठीक है, तो सात अप्रैल संडे को ग्यारह बजे सभी लोग तैयार रहिए। अब यहां से हम एक सौ तीन नंबर क्वेश्चन से करना शुरू करेंगे अपना क्वेश्चन, क्योंकि जो बचे हुए क्वेश्चन है वो निपटाते हैं और कल से फिर टाइम स्पीड डिस्टेंस आपका शुरू हो जाएगा। अगला प्रश्न आपके सामने ये रहा, करिए। क्वेश्चन अमेजिंग है, आपके पेपर में पूछे हुए पूछे गए क्वेश्चंस हैं, तो आप लोगों को ये कोशिश रखनी है कि आप बना पाएं। अगर आप नहीं बना पाते हैं तो कॉन्फिडेंस को बढ़ाने के लिए कोशिश करें कि बन जाए ये क्वेश्चंस।
अब एक टंकी में पानी पानी भरने के तीन नल हैं। पहला नल क्या करता है? छह घंटे में, दूसरा नल एक दिन यानी कि चौबीस घंटे में, और तीसरा नल आपका अठारह घंटे लेता है। टोटल आपने देखा कि सर जी इस तरह की बातें चल रही हैं, लेकिन एक नीचे एक छेद भी है जो पूरी तरह से भरे हुए टैंक को अठारह घंटे में खाली कर सकता है। तो एक चौथा नल भी है जिसे हम छेद कहते हैं। यहां पर हमने देखा सर बहत्तर आप एलसीएम मान लोगे तो बारह छिंग बहत्तर, चौबीस तिया बहत्तर, अठारह चौके बहत्तर और अठारह चौके बहत्तर। चलिए भैया, लेकिन नीचे एक छेद था जो पूरी तरह से भरे हुए टैंक को 18 घंटे में खाली करने में सक्षम था। क्या था भाई? एक छेद था जो 18 घंटे में खाली करने में सक्षम था। ओके, अब एक घंटे बाद छेद का पता चलता है, तो एक घंटे तक प्रोसेस यूं ही चलता रहा, यानी कि 15 यूनिट टैंक एक घंटे तक भरता रहा। उसके बाद आपको छेद का पता चल गया, आपने छेद को तुरंत ठीक करा लिया। अब तीनों नलों से टंकी को भरने में कितना समय लगेगा? अब जब 15 यूनिट भर चुका है, अब तीनों मिलकर काम करेंगे 19 यूनिट से, और कितना टाइम लगेगा भरने में? टोटल बहत्तर है, ठीक है। तो आप ये देखेंगे सर उन्नीस एक्स बहत्तर में से अगर आपने 15 घटा लिए तो सत्तावन, तो एक्स बराबर आ गया तीन घंटे। तो तीन घंटे तो एक घंटे तो वैसे और तीन घंटे वैसे, तो टोटल टैंक को भरने में चार घंटे लग गए। तो टोटल समय कितना लग गया? चार घंटे लग गया। क्वेश्चन इंटरेस्टिंग भी है, क्वेश्चन अच्छा भी है। टोटल टाइम पूछा गया है तो एक घंटे पहले वाले और तीन घंटे ये वाले, तो कुल मिलाकर चार घंटे आपका समय लग जाएगा। आप में से कितने स्टूडेंट्स ने ये क्वेश्चन बना लिया था, आप मुझे बताइए कि सर मैं बना चुका हूं और मैंने ये बना लिया है। अच्छा लगता है इस चीज को जानकर। अगला प्रश्न आप लोगों के सामने है। इस तरह के क्वेश्चन भी पूछे गए हैं जहां दशमलव का खेल आ जाता है। दिखने में टफ ही लगेगा ये क्वेश्चन आपको, बट देखते हैं कि कर भी पाते हो क्या। ठीक है, पिछले वाले प्रश्न में दो तीन बच्चों का ये डाउट आ रहा है, सर इसमें टोटल तो नहीं लिखा है। बेटा जब बोला गया है ना तीनों नल टंकी को भरने में कितना समय ले लगेगा, तो यहां शेष नहीं लिखा हुआ है कहीं। शेष होता है ना कि शेष टंकी को भरने में, क्योंकि पहले तो पंद्रह यूनिट भर चुकी थी, क्योंकि जब चारों नल चालू थे एक घंटे के लिए तो ये तो इसको काट गया, पंद्रह यूनिट एक घंटे में भर गया था। तो पहले जो भर गया था वो भर गया, लेकिन उसको भी टाइम में काउंट करना है, क्योंकि यहां रिमेनिंग लिखा होता तो रिमेनिंग वाले आंसर देते, तीन घंटे लगते। रिमेनिंग नहीं लिखा हुआ है कि शेष टंकी कितने टाइम में भरेगी।
ठीक है, शेष नहीं लिखा हुआ है, समझ गए बात को। आइए अब इस क्वेश्चन पर आते हैं कि सर ये ए है और ये बी है और ये सी है। पहले दो पाइप 6.6 और 16.5 और तीसरा पाइप 9.9 में खाली कर सकते हैं, खाली कर सकते हैं। ठीक है, अब हौद के तीन बटे पांच भरने पर सभी तीनों पाइपों को एक साथ खोल दिया जाए तो हौद को भरने में कितना समय लगेगा, अभी बता देते हैं बेटा। अब आप मुझे सबसे पहले बताओ एलसीएम क्या लूं। एक ऐसी संख्या यहां मानिए जो इससे भी कटे, इससे भी कटे, इससे भी कटे। बहुत सारे बच्चों को नहीं पता है। भाई साहब बताओ, साइड में ले आ जाओ भाई, साइड में आ जाओ। छह पॉइंट छह, छह पॉइंट छह को लिख सकता हूं छह सही तीन बटे पांच, तो छह पंजे तीस और तैंतीस बटे पांच इसको मैं लिख सकता हूं। वेरी गुड। सोलह पॉइंट पांच को क्या लिख सकते हो, सोलह पॉइंट पांच को मैं तैंतीस बटे दो लिख सकता हूँ, बहुत बढ़िया। और नाइन्टी नाइन अपॉन दस लिख सकता हूँ, बहुत बढ़िया। तो मेरा कहाना मैं ये मानता हूं कि 99 मान लो सर आप एलसीएम। सर ये कैसे पता लगा पा रहे हैं हम, आपको भी ऐसे ही देखना है इनिशियली, आता है तो ठीक है। अब तैंतीस बटे पांच का डिवाइड करो तो एक ही एफिशिएंसी पंद्रह, सोलह पॉइंट पांच का डिवाइड करो आ, तीन दूनी छह और नाइन दस माइनस। कोई दिक्कत है क्या भाई? ये मानना ही बड़ा खेल है। ठीक है, अब हौद के तीन बटे पांच भरने पर यदि सभी पाइपों को एक साथ खोल दिया जाए तो हौद को भरने में कितने घंटे का समय लगेगा? तो अब हमारे पास देखो तीन बटे पांच भरा हुआ है, अब भरने के लिए कितना चाहिए, 99 का दो बटे पांच, और तीनों पाइपों को खोल दिया जा रहा है। तो सर 21 में से 10 गया तो 11 की यूनिट से, तो टाइम लगेगा सर नौ दूनी अट्ठारह बटे पांच, यानी कि 3.6 आवर। कैसा लगा भाई बता दो, मजा आ गया, अच्छा लग रहा है? किस किस ने खुद ने बनाया था एलसीएम लेकर? हाँ, पेड कोर्स आपको एप्लीकेशन पर मिलेगा भाई, है ना, वो फाउंडेशन बैचेस हैं, टारगेट बैचेस हम फ्री करवाते हैं आपको, है ना। चलिए, जैसे अभी एएलपी टेक्नीशियन का चल रहा है, अच्छे से चलेगा। अगला प्रश्न आपके सामने ये रहा, करके बताओ, डेसिमल पर बेस्ड है, ट्राई करो, गलत करो या सही करो, जो तरीके सिखा रहा हूं उस तरीके से करना है।
चलो टाइम तो पूरा दे दिया गया है आपको कि पाइप ए और सी एक खाली टंकी को इतने इतने घंटे में पूरा भर सकते हैं। पाइप ए सात घंटे में, पाइप सी दस पॉइंट पाँच यानी कि इक्कीस बटे दो घंटे में, जबकि पाइप बी भरी हुई टंकी को खाली करता है। पाइप बी क्या है? खाली करने वाला है। तो पाँच पॉइंट पच्चीस को हम लिख सकते हैं एक बटे चार, यानी कि ये हो गया सर इक्कीस बटे चार। आप जब एलसीएम ले लेंगे दोस्तों तो यहाँ पर आ गया ट्वेंटी वन आपका एलसीएम। एफिशिएंसी आप देखेंगे दोस्तों, ये हो गई प्लस का तीन, ये हो गई भैया आपकी प्लस का दो, ये हो गई आपकी एफिशिएंसी प्लस का चार। किसी को कोई दिक्कत तो नहीं आई ना मेरे भाइयों? हाँ, ये होगी माइनस का चार। क्यों? आप जानते हैं क्योंकि ये खाली करने वाली है ना, ठीक है। यदि टंकी खाली होने पर तीनों पाइपों को एक साथ खोल दिया जाए तो भैया टंकी भरेगी, तीनों को खोल दिया ना टंकी तो भरेगी। और टंकी का दो बटे तीन भाग भरने में कितना टाइम लगेगा? तो टंकी का दो बटे तीन भाग भरना है केवल, यानी कि आपको केवल टंकी चौदह यूनिट टंकी भरनी है और एक की एफिशिएंसी से भरनी है, केवल तीनों खुल गए तो, तो आपको केवल चौदह घंटे लगेंगे। बहुत अच्छे भाई, अगला क्वेश्चन देखो, करके दिखाओ क्या आंसर आता है आपका। ए और बी दो पाइप किसी खाली टंकी को इतने इतने घंटे में भर सकते हैं। जैसे ए है बी है, दो पाइप हैं, एक दस घंटे में और एक सोलह घंटे में। अब टोटल आप मानो तो अस्सी मानना पड़ेगा आपको। अब इनमें एकांतर क्रम में है और एक घंटे के लिए खोला जाता है, तो मैं पहले चेक कर लेता हूँ। देखो ये प्लस का आठ है और ये भरने वाले हैं तो प्लस का पाँच है। अब बोला क्या गया देखते हैं क्वेश्चन में। क्वेश्चन कहता है कि सर इनमें से प्रत्येक को एकांतर क्रम में एक घंटे के लिए खोला जाता है और सबसे पहले बी को खोला जाता है। तो यहाँ पहले बी आ रहा है फिर ए आ रहा है। तो इसी का कंसेप्ट ये होता है कि सर तेरह यूनिट जो टैंक है वो I think दो घंटे में भर चुका है। इसी को आगे लेके चलते हुए अब आप देखिए तो तेरह के ते, अस्सी के पास पहुँचने के लिए मुझे ऐसा लगता है छह से गुणा करना पड़ेगा, क्योंकि अठहत्तर यूनिट तो हो गया और बारह घंटे हो गए। अब अठहत्तर यूनिट होने के बाद कौन आएगा भरने? अब बी आएगा भरने, क्योंकि पहले बी आ रहा है और दो यूनिट और भरना है तेरे को, क्योंकि तभी अस्सी होगा।
तो दो यूनिट के लिए टाइम लगेगा हमेशा दो बटे पांच, जितनी यूनिट लगती हैं और जितना आपके सामने वो भरता है एक घंटे में, तो दो बटे पांच टाइम लगने वाला है। तो आपका जो आंसर आने वाला है छह दूनी बारह सही दो बटे पांच घंटे आने वाला है। बारह सही दो बटे पांच घंटे ए विकल्प आप चयन कर सकते हैं, आंसर दे सकते हैं। उम्मीद करता हूं कि ऐसे क्वेश्चन आप गलती नहीं करेंगे जो पेपर में आने वाले हैं। आप क्यों करोगे ऐसी गलती? अगर फिर भी आप करते हो तो भैया देखो पैर भी आपकी, कुल्हाड़ी भी आपकी, मार लीजिए। चलिए इस क्वेश्चन को करिए आराम से। एक इनलेट पाइप है और एक आउटलेट पाइप है। एक टंकी को भरने और खाली करने के लिए एक एक घंटे के क्रम में खोला जाता है। टंकी खाली होने पर शुरुआत इनलेट पाइप से की जाती है और खाली टंकी को पूरी तरह से भरने के लिए इनलेट पाइप को पंद्रह घंटे लगते हैं। भरने वाली पाइप को लग रहे हैं पंद्रह घंटे। वहीं आउटलेट पाइप को कितना टाइम लगता है? इक्कीस घंटे में पूरी टंकी को खाली कर सकता है। तो टोटल हमने देखा ये एक सौ पाँच आ गया। एफिशिएंसी आ गई प्लस का सात, इसकी एफिशिएंसी आ गई माइनस का पाँच। चलिए कहानी आगे शुरू करते हैं कि भैया टंकी को भरने में कितना समय लगेगा। अभी ओवरऑल जब दोनों पाइपें आपस में खुली हुई हों तो दो की एफिशिएंसी टंकी, टंकी भर रहे हो आप लोग, लेकिन सब्र करो, क्या इसमें ऐसा बोला गया है कि अल्टरनेटिव वाला काम है? जी बिल्कुल, एक एक घंटे के क्रम में खोला जाता है और इनलेट पाइप और आउटलेट पाइप है, भरने वाले एक एक घंटे के लिए खोला। टंकी के टंकी के खाली होने पर शुरुआत में इनलेट पाइप से की जाती है, यानी कि कौन आ रहा है पहले? पहले इनलेट वाला आ रहा है, आ रहा है ना, और ये हो गया माइनस का पांच। अल्टीमेटली क्या हो रहा है, टंकी भर रही है आपकी दो यूनिट टंकी कितने घंटे में बेटा? दो घंटे में। किसी को कोई परेशानी तो नहीं है। अब मैं आपको पहले भी मंकी कंसेप्ट बता चुका हूं कि जो लास्ट का एक आवर में ये आएगा ना इनलेट, वैसी टंकी भर जानी चाहिए। तो इसमें से सात आप पहले से घटा दो, तो सात आप जब घटा दोगे ना इसमें से, तो आपका कितना बचेगा? अट्ठानवे। अब अट्ठानवे के लिए, अट्ठानवे यूनिट के लिए उनचास का गुणा कर दो कि भैया उनचास इंटू दो, यानी कि अट्ठानवे घंटे में, अट्ठानवे घंटे में अट्ठानवे यूनिट मेरी टंकी भर चुकी है। अब ऐसा अगला आवर आएगा, कौन आएगा उस आवर में? उस एक आवर में इनलेट वाला सात यूनिट भर देगा। सात यूनिट भरती मेरी टंकी फुल हो गई।
और यहां 99 आवर में ही फुल हो गई। तो ये इसका कंसेप्ट है, मंकी कंसेप्ट। हमेशा उस छोर को बचा के रखना है जो लास्ट में आने वाला है। लास्ट में कौन आने वाला था? लास्ट में आने वाला था भरने वाला, क्योंकि पेयर तो चल रहे थे लगातार। अब पहले कौन आता है? इनलेट वाला आता है। तो इनलेट वाला अगर आता उस एक घंटे में सात यूनिट भर दे और पूरी टंकी मेरी भर जाए, तो वही काम हमने किया कि उस लास्ट के एक आवर में सात यूनिट भरने के लिए पहले से ही सात घटा दिया, क्योंकि लास्ट की लास्ट में देखेंगे ऐसा। तो 98 ही भरना था आपको, फिर 98 को 98 घंटे लग गए। अब अगला जो घंटा होगा उसमें आपका सात भर जाएगा, टंकी भर गई, बस फिर खाली मत करो। भरने तक पूछा गया है, जैसे कि मंकी में मंकी चढ़ता है तो लास्ट वाला जो छलांग है ना वो पॉजिटिव ले लेते हैं बस अपन, जिससे वो एक बार में चढ़ जाए, अब उसके बाद नहीं उतारना उसको खंबे से। यही कॉन्सेप्ट है, वही कॉन्सेप्ट यहां काम भी आता है आपके। अगला प्रश्न आपके सामने देखिए, अल्टरनेटिव वाला। मजा आ रहा होगा, उम्मीद यही करता हूं। क्यों? क्योंकि कंटेंट बोलता है, पेपर में भी बोलेगा और यहां पर भी आपको सिखाने के लिए बोलेगा। पाइप एक्स एक टंकी को 20 घंटे में भर सकती है। पाइप एक्स एक टंकी को 20 घंटे में, पाइप वाई उस टंकी को 35 घंटे में। दोनों पाइप बारी बारी से आ जाती हैं। तो टोटल हमने देखा सर पांच चौके बीस और सात, जिससे कि देखो 35 भी चला गया और 20 भी चला गया। बीस से जाएगा तो सात आ गया और 35 से जाएगा तो चार आ गया। भरने वाले हैं दोनों, अच्छी बात है। बारी बारी से आते हैं, अच्छी बात है। तो क्या हम ये कह सकते हैं कि दो घंटे में ये ग्यारह यूनिट, दो घंटे में ये ग्यारह यूनिट भर देता है। पाइप वाई को पहले खोला जाता है, वो अच्छी बात है। तो टंकी को भरने में कितना समय लगेगा मैं अभी चेक करवा देता हूं। दोनों भरने वाले हैं तो टेंशन मत लो। यहां पर कितना निकल कर आ रहा है, 140 यूनिट और 11 यूनिट ये हो गया। अब 12 से गुणा करेंगे तो 24 घंटे तो लग चुके हैं, जिसमें 132 यूनिट हो गई है।
चौबीस घंटे में एक सौ बत्तीस यूनिट। अब कौन आएगा भरने? अब सर ये भेज दो, चाहे किसको भेज दो, सात आ गया, चलो एक घंटे में सात यूनिट और हो गया। अभी एक सौ उनचालीस होया है, तेरह पच्चीस घंटे हो चुके हैं। हाँ तो अब कौन आएगा? अब सर जी पच्चीस घंटे, अच्छा अच्छा सॉरी सॉरी माफ़ी चाहता हूँ, ये आएगा वाई आएगा, पहले वाई आता है, देखो वाई पहले खोला जाता है तो पहले वाई आएगा, माफ़ी चाहते हैं। तो यानी कि एक सौ छत्तीस घंटे हो चुके हैं, एक सौ छत्तीस यूनिट हो चुका है और पच्चीस घंटे में हो चुका है। अभी तक काम खत्म हो गया? नहीं हुआ। अब चार यूनिट और बाकी है, अब ये आएगा एक्स चार बटे सात में, बस खत्म काम। तो पच्चीस सही चार बटे सात, एक सौ पचहत्तर और चार वन सेवेंटी नाइन बटे सात कर लिया था क्या? अच्छे से आंसर आ रहा है, कॉन्सेप्ट को पकड़ते चलिए, देखते चलिए। हम्म ठीक है, आइए अगला क्वेश्चन करके दिखाओ। चलो, पाइप बी की तुलना में पाइप ए किसी कुंड को भरने में दो बटे पांच समय लगाता है। पाइप बी की तुलना में पाइप ए दो बटे पांच समय लगाता है पाइप बी की तुलना में, तो यानी कि ये टाइम का रेशो है। पाइप सी उसी कुंड को भरने में पाइप ए की तुलना में तीन गुना, पाइप सी उसी कुंड को भरने में पाइप ए की तुलना में तीन गुना। ठीक है, ओके। हम्म तो ए को अगर मैं पाँच लिख देता हूँ यहाँ तो ये हो जाएगा पंद्रह। तो अभी देखो बेसिकली ए बी सी के जो टाइम का रेशो आ रहा है वो आ रहा है पाँच, दो और पंद्रह, ये टाइम का रेशो है। हमें एफिशिएंसी का रेशो चाहिए तो हमने ले लिया तीस एलसीएम, तो छः, पंद्रह और दो, ये एफिशिएंसी का रेशो आ चुका है। किसी को कोई परेशानी होगी नहीं।
अगर मैं तीस एलसीएम ले लेता हूं तो छः पंजे तीस, पंद्रह दूनी तीस और पंद्रह दूनी तीस, खेल खत्म कर दिया मैंने भाई। किसी को कोई परेशानी तो नहीं है? नहीं है। अब को बोला क्या जा रहा है, तीनों पाइपों को एक साथ खोल दिया जाए तो पूरी तरह खाली कुंड को पंद्रह घंटे में भर सकते हैं। तो तीनों की एफिशिएंसी कितनी है, पंद्रह और छः इक्कीस, इक्कीस और दो तेईस, तो तेईस इंटू पंद्रह आपका क्या आ गया, टोटल कैपेसिटी आ गया। तो पाइप बी को चालू नहीं किया जाता तो खाली कुंड को भरने में कितना समय लगेगा? अगर पाइप बी को चालू नहीं किया जाता है तो, तो कुंड को भरने में इसमें आठ का भाग कर दो, टोटल आपके सामने यही है। हम्म कोई खाली करने वाला तो नहीं है? आ, कोई खाली करने वाला तो नहीं है बेटा? बहुत डिटेल में बता रहे हैं मोहम्मद मुश्ताक। अब एक्चुअल में क्या है, दिमाग में अगर जंग लग जाए तो फिर वो डिटेल भी समझ में नहीं आता है। इसका कोई इलाज नहीं है, स्पेशली बोल रहा हूं आपसे, है ना। बहुत आराम आराम से बता रहे हैं। अब तुम आराम आराम से क्वेश्चन भी नहीं पढ़ोगे ना तो नहीं आएगा, तो इसीलिए कॉपी पेस्ट करने से कुछ नहीं होगा। कमेंट ध्यान सामने दो पढ़ाई पर। मेरा रेशो गलत है क्या, वो देख लेता है एक बार, एक बार और देख लेते हैं भैया, गलत है तो। बी की तुलना में पाइप ए किसी कुंड को दो बटे पांच का समय लगता है। ए को भरने में बी की तुलना में, यही है दो अनुपात पांच, टाइम, टाइम का रेशो है ये दो अनुपात पांच। ठीक है बॉस, ओके, गड़बड़ कर दी थी ना। हम्म, ए की तुलना में तीन गुना लगता है, तो यार ये तो वैसे ही हो जाता, रेशो गलत ले लिया था। तो ये टाइम का रेशो है, एफिशिएंसी का रेशो कितना हो जाएगा, तीस ले लो, पंद्रह अनुपात छः अनुपात पाँच। ओके ओके, टोटल वर्क कितना आ जाएगा भाई, तीनों मिलकर पंद्रह और छः इक्कीस और पाँच छब्बीस, छब्बीस गुणा पंद्रह, ये टोटल टाइम, टोटल आपका कैपेसिटी आ गया। और बी चालू नहीं किया जाता है तो, तो बी चालू नहीं किया जाता है तो ए और सी मिलकर ट्वेंटी की एफिशिएंसी से, ए और सी मिलकर ट्वेंटी की एफिशिएंसी से, गुड पॉइंट। तो आंसर कितना आ गया, तेरह गुणा पंद्रह बटे दस, तो तेरह पंजे पैंसठ, तेरह एकम तेरह और छः उन्नीस पॉइंट पाँच, उन्नीस पॉइंट पाँच घंटे लगेंगे। क्वेश्चन अच्छा है भाई, स्टार देने वाला प्रश्न है, स्टार दे दिया इसको हमने। क्वेश्चन अच्छा लगा, ओके अगला करो, चलो ये लीजिए, करके बताइए, करो भाई।
बहुत अच्छे। एक टंकी में एक रिसाव है जो उसे सत्रह घंटे में खाली कर देगा सर। एक होल है जो टंकी को सेवनटीन आवर में खाली कर देगा। एक नल खोला जाता है जिससे एक मिनट में बारह लीटर पानी इनलेट होता है। अब टंकी चौबीस घंटे में खाली हो जाती है, है ना। तो अब टंकी चौबीस घंटे में खाली हो जा रही है, बहुत ही बढ़िया है। एक, एक पाइप और खोल दिया मैंने, टोटल हम ले लेते हैं चौबीस गुणा सत्रह, ये आपका हो जाएगा माइनस का चौबीस, ये भी खाली करने वाला है, और ये हो गया माइनस का सत्रह। ये अपनी अपनी फ्लो रेट्स हैं इनकी, अपनी अपनी फ्लो हैं, ये अपना अपना फ्लो दे रहे हैं सारे, ठीक है। अब अल्टीमेटली अगर हम इनकी, अम, पाइप को फिल करने की बात करेंगे कि भाई एक इस दर से पानी निकालता है, एक इस दर से पानी निकालता है, तो टंकी की क्षमता, आ, कितनी होगी ये बताइए सर। तो हम यहाँ जब इनके आपस में फ्लो रेट में अं-, अंतर देखेंगे तो वो अंतर एक बार एकदम सात यूनिट आ रहा है, जो डिफरेंस आ रहा है, और सात यूनिट आ रहा है तो टोटल जो आपका टाइम वर्क है वो कितना है, सत्रह चौके अड़सठ और कैरी आया छः, सत्रह दूनी चौंतीस और छः चालीस, चार सौ आठ बटे सात, ठीक है। ये आपका लग जाएगा टाइम दोनों का, ठीक है ना। चलिए तो ये कितना हो जाएगा सर, अब, अब आपकी जो रेंज आ रही है वो कितनी आ रही है, बारह लीटर एक मिनट में। तो देखो भाई कितना आ रहा है आंसर, बारह लीटर एक मिनट में। तो आपका जवाब बनना गया चाहिए कुछ ना कुछ तो पर मिनट है ना बारह लीटर, हाँ तो मिनट है तो उसको घंटे में बदल लो या घंटे को मिनट में बदल लो, तो टंकी की क्षमता क्या होगी वो बता दो। हम्म, हम्म, हम्म। कितने लीटर टंकी की क्षमता आ रही है? हम्म, ठीक है। अरे पानी तो निकल यार, पाइप जो होता है वो पोजीशन के ऊपर डिपेंड करता है, पानी तो निकल ही रहा है ना, तो फ्लो रेट तो उसी हिसाब से चलेगी ना इसकी। हाँ ठीक है। एक क्वेश्चन में डाउट आ रहा है रिम्मी का। रिम्मी ये जो आया एफिशिएंसी, ये एलसीएम लेकर, जब कहते हैं ना टाइम जो होता है, एफिशिएंसी जो होता है वो टाइम का इनवर्स रेशो होता है। तो दो पाँच छः का अगर आप एलसीएम ले लेते हैं तीस, तो दो का अगर डिवाइड करेंगे तो फिफ्टीन आया, फाइव का डिवाइड करेंगे तो छः आया, छः का डिवाइड करेंगे तो पाँच आया। बेसिक वीक है शायद, तो बता रहा हूं आपको, ठीक है। चलिए हाँ, इस क्वेश्चन में कोई डाउट है तो पूछ लो भाई, दोबारा से, दोबारा से बता देते हैं आपको अगर कंफ्यूजन हो रहा हो, क्योंकि इसमें लैंग्वेज बड़ी शानदार है, क्वेश्चन भी दमदार है। देखो कि एक टंकी में एक रिसाव है जो सत्रह घंटे में टंकी को खाली कर देगा। एक नल खोला जाता है जिससे एक मिनट में बारह लीटर पानी प्रवेश होता है और अब टंकी चौबीस घंटे में खाली होती है। और अब यानी कि कहानी बहुत अच्छी है कि भाई एक आपके पास एक टंकी है जिसमें एक होल हो रहा है और होल क्या कर रहा है, सत्रह घंटे में खाली कर देगा। आपने क्या देखा, होल सत्रह घंटे में पानी निकाल रहा है और एक आपकी प्रवेशिका है। अब ये दोनों वर्क कर रही हो तो चौबीस घंटे में खाली होता है। टाइम ज्यादा लग रहा है क्योंकि ये पानी डाल भी तो रहा है, ये आपकी एक इनलेट पाइप लगी हुई है। तो कहानी कैसे चलेगी? कहानी ऐसे चलेगी कि मान लो यहां पर मैंने मान ली कि ये आपकी इनलेट, इनलेट पाइप है और आपका होल है, छेद है, वो तो ले रहे हैं चौबीस घंटे मेरे भाई, और अकेला जो होल है वो खाली करने में ले रहा है सत्रह घंटे। टंकी दोनों में खाली हो रही है, ये बात समझ में आती है क्या? टंकी बेटा खाली हो रही है, चौबीस घंटे में खाली होती है, यहां भी सत्रह घंटे में टंकी खाली हो रही है, खाली दोनों ही केसेस में हो रही है। आप बात समझे? नहीं समझे आप बात? अभी आपको समझा रहा था ना, वही बात है। चार सौ आठ आपका आ गया, तो यहां पर कितना आया, सत्रह माइनस में ही तो आएगा, और यहां चौबीस माइनस में आएगा। तो यहां पर जो केस है, ये केस ये है कि अगर इसकी एफिशिएंसी माइनस का चौबीस है तो ये क्या होगा, प्लस का सात ही तो होगा, तभी तो माइनस का सत्रह बनेगा। तो भरने वाला जो है वो प्लस का सात होगा। अब प्लस का सात जो है वो क्या बता रहा है, एफिशिएंसी बता रहा है, जो कि किसके बराबर है, बारह लीटर के बराबर है, बारह लीटर पर मिनट। तो एक घंटे में कितना, सात रेशो बराबर बारह इंटू साठ, ठीक है, ये हो गया एक घंटे में इतना लीटर। तो एक रेशो की वैल्यू कितनी हो जाएगी, बारह इंटू साठ बटे सात। आपको टंकी की क्षमता निकालनी है, चार सौ आठ से गुणा मार लो, ये लो आंसर निकाल लो बेटा सारा, ये आपका आंसर आ गया। क्योंकि जब एक रेशो की वैल्यू आ जाएगी तो टंकी की कैपेसिटी तो निकालनी है, तो बस चार सौ आठ से गुणा कर दो, सॉल्व कर लो, क्या निकल कर आ रहा है एक बार चेक कर लो। बारह छिंग बहत्तर और सात सौ बीस इंटू चार सौ आठ, सात सौ बीस इंटू चार सौ आठ बटे सात, इकतालीस हजार नौ सौ छियासठ लगभग अप्रोक्सीमेटली इकतालीस हजार नौ सौ पैंसठ के आसपास आ रहा था ये आंसर। क्वेश्चन क्लियर हो गया? अब क्वेश्चन एक नंबर है भाई। अब आप क्या कहते हो इस क्वेश्चन के बारे में बताओ, आपको समझ में आ गया पूरा?
अप्रोक्स में आता है इसमें तो, और क्या। अगला करके दिखा दो चलो एक बार। अब ये बाल्टियां वाला है, अब ये इजी है, लेकिन हर तरह के से क्वेश्चन कवर हो रहे हैं, हर टाइप का, कि प्रत्येक बाल्टी की क्षमता इतनी है, बारह बाल्टियों में टैंक भर जाता है, यानी कि अगर मैं एक बाल्टी बनाता हूं तो इसकी जो कैपेसिटी हो जाएगी वो हो जाएगी सर तेरह पॉइंट पांच लीटर की एक बाल्टी और बारह बाल्टी हो गई, तो सत्ताईस इंटू छः, एक सौ बीस और चौवन, सॉरी एक सौ बीस और बयालीस, एक सौ बीस और बयालीस हो गया एक सौ बासठ, कितना हो गया एक सौ बासठ। अब एक सौ बासठ है, अब इसको क्या करते हैं भाई, एक नौ लीटर की बाल्टी ले ली अपन ने, तो कितनी बाल्टियों की आवश्यकता है, तो नौ एकम नौ, बचे कितने, सात नौ आठ बहत्तर, तो अठारह आपको बकेट्स चाहिए, अठारह बकेट्स की आपको जरूरत है, अठारह बकेट्स में आपका काम हो जाएगा। अगला प्रश्न देखेंगे दोस्त, करिए। यदि एक पाइप पी एक टैंक को दस मिनट में भरता है, पांच पाइप जिनमें प्रत्येक की क्षमता पाइप पी की पच्चीस बीस परसेंट है, तो बेटा देखो पाइप पी की बीस परसेंट है, तो पाइप पी की बीस परसेंट क्षमता है, यानी कि इनकी एफिशिएंसी पी अपॉन फाइव हो जाएगी। ऐसी पांच पाइप आपने ले ली, तो क्या मैं कह सकता हूं इसको दस मिनट लग रहे हैं तो इसको भी दस ही मिनट लगेंगे अब? हाँ, क्यों? क्योंकि वो पांच पाइप भले ही हो लेकिन उनकी एफिशिएंसी तो सेम आ रही है, अगर एफिशिएंसी सेम है तो टाइम भी सेम ही रहेगा, ऑब्वियस सी बात है। ओके चलिए फाइन, अगला क्वेश्चन देखो, करो आराम से। इनलेट पाइप ए एक खाली जलाशय को बत्तीस घंटे में भर सकते हैं। इनलेट पाइप ए है, एक खाली जलाशय को बत्तीस घंटे में भर सकते हैं।
जबकि एक आउटलेट पाइप है बी, इस भरे हुए जलाशय को 40 घंटे में खाली कर सकती है। तो एक मैंने इनलेट पाइप माना जो कि 32 घंटे में भर रहा है, एक खाली जलाशय को भरने 40 घंटे में खाली करता है। टोटल हमने 160 मान लिया, भरने वाले की जो एफिशिएंसी है वो 5 हो गई और खाली करने वाले की जो है वो माइनस का 4 हो गई। ठीक है, जलाशय खाली होने की स्थिति में दोनों पाइपों को एक साथ खोल दिया जाता है, लेकिन निकास पाइप को तब बंद कर दिया जाता है जब जलाशय एक तिहाई भर गया था, है ना। निकास पाइप को तब बंद कर दिया जाता है जब जलाशय एक तिहाई भर गया था। ओके ओके, एक तिहाई भर गया था। तो क्या हम कह सकते हैं 160 बटे तीन, एक तिहाई भरा, मतलब जो भर गया था भरा है, लेकिन दोनों पाइप खुले थे तो उनकी जो एफिशिएंसी है भरने की वो एक होगी, प्लस बचा हुआ भाग कितना है तीन सौ बीस, तीन सौ बीस बटे तीन, दो तिहाई भाग तो बचा हुआ है। अभी क्या कर दिया आपने, निकास पाइप को बंद कर दिया, तो इसको पांच यूनिट से, तो टोटल टाइम पूछ रहे हैं हम, तो 160 बटे तीन आपका ये हो गया बॉस, और पाँच से काटा ये कितना हो जाएगा चौंसठ बटे तीन आपका ये हो गया। तो अगर इसको सॉल्व करेंगे तो दो सौ, दो सौ, छः और छः बारह, दो सौ चौबीस बटे तीन। देखना आंसर आ रहा है क्या, क्वेश्चन तो मस्त है भाई। दो सौ चौबीस बटे तीन तो चौहत्तर दो बटे तीन आ गया ना ये ऑप्शन। ठीक है, ठीक है, चलिए अगला करिए। बढ़िया क्वेश्चन है, सारे के सारे अच्छे अच्छे क्वेश्चंस हैं और ये ही आपके पेपर में आएंगे, इससे बाहर नहीं जाएगा। हाँ, ये आपको भी कॉन्फिडेंस आ रहा होगा हमसे पढ़कर कि यार इससे बाहर तो गुरुजी जो मेहनत करा रहे हैं ना, इतना तो कोई और भी नहीं करा रहा होगा पैसे लेकर भी। हाँ, रियल बात है ये। दो नल ए और बी पानी की एक टंकी को 24 मिनट में, 20 मिनट में, 24 मिनट में भर सकते हैं। ये 20 मिनट और ये 24 मिनट। एक तीसरा नल सी है, ठीक है। अब ए बी सी एक साथ 15 मिनट लगते हैं। ए बी सी अगर एक साथ खोले जाएं तो 15 मिनट लगते हैं। तो टोटल मैंने कहा भाई 120 आप अपनी मान लीजिए क्षमता, ये हो गया 6, ये हो गया 5, ये हो गया 8। सी कैसी टंक, सी कैसी है, पानी खाली करती है। तो ये हो गया सर, देखो 6 और 5 11, अब यहाँ माइनस का 3 आएगा तभी तो 8 आएगा ओवरऑल, सही बात है। तो 3 बराबर आपका 3 गैलन है, 3 गैलन पर मिनट है, लेकिन तो एक मिनट की बात चल रही है इसमें, हाँ, तो आंसर कितना हो जाएगा भाई आपका, बराबर 120 के, क्योंकि सब मिनट में ही दे रखा है तो घंटे वंटे में कन्वर्ट करने की जरूरत नहीं है, 120 ही आंसर है। यानी कि एक बराबर एक है तो 120 बराबर 120, एक बराबर एक तो 120 बराबर 120। चलिए अगला करके दिखाओ भाई क्या आंसर आता है। यदि एक टंकी में लगे दो पाइप हैं एक साथ कार्यरत हों तो टंकी 12 घंटे में भर जाती है। हाँ, एक साथ हों तो दो पाइप, पहला पाइप और दूसरा पाइप एक साथ हों तो टंकी 12 घंटे में भर जाती है। यदि पहला पाइप दूसरे से 10 घंटे जल्दी भरे, अच्छा क्वेश्चन है। तो ये क्वेश्चन ऐसे चलते हैं, देखो पहला पाइप दूसरे पाइप से 10 घंटे जल्दी भरे, पहला पाइप दूसरे पाइप से 10 घंटे जल्दी भरे, तो पहला पाइप अगर एक्स ले रहा तो ये 10 घंटे ज़्यादा लेगा, हाँ, ये भी तो कह सकते हैं, हाँ सही बात है। तो यहाँ आपका टोटल वर्क हो गया इतना, very good, efficiency x plus का 10 और ये हो गई एफिशिएंसी एक्स, दोनों मिलकर 12 घंटे लगा रहे हैं, तो टोटल वर्क ये हो गया, एफिशिएंसी ये हो गई और 12 घंटे लगा रहा है। एक्स स्क्वायर प्लस का दस एक्स चौबीस एक्स प्लस का एक सौ बीस, एक्स स्क्वायर माइनस का चौदह एक्स माइनस का एक सौ बीस बराबर जीरो। एक सौ बीस के टुकड़े करो भैया ऐसे, जिससे घटाने पर चौदह आ जाए। तो सर जी एक सौ बीस के टुकड़े करने पड़ेंगे क्या? आ, तो ये हो जाएगा सर बीस और छः, क्या बात है, घटाने पर चौदह आ रहा है, बिल्कुल आ रहा है, माइनस डोमिनेट कर रहा है तो प्लस वाला बड़ा माइनस वाला छोटा। तो x बराबर कितना निकल कर आ गया दोस्तों, बीस आ गया। तो दूसरा पाइप कितना समय ले रहा है, तीस घंटे। कैसा लगा? अच्छा, सारे टॉप क्लास क्वेश्चन है। अब वही है जो बच्चे को इनको पता है ना कि इनकी वैल्यू क्या है, उनको तो मजा आ रहा होगा कि यार चलो सर पेपर से पहले ये सब चीजें रिवाइज हो जाएंगी हमारी और अच्छे से हो जाएंगी।
दो पाइप पी और क्यू मिलकर एक टंकी को चार घंटे में भर सकते हैं। दो पाइप पी और क्यू मिलकर एक टंकी को चार घंटे में भर सकते हैं। अब जब दोनों पाइप अलग अलग खोले जाते हैं तो क्यू को इसे पूरा भरने में पी से छह घंटे अधिक लगता है, तो खेल वहीं से शुरू होगा। क्यू को भरने में पी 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 को पी से छह घंटे ज्यादा लगता है, तो टोटल वर्क हो गया x इंटू एक्स प्लस छः, एक्स का डिवाइड करेंगे तो ये एक्स प्लस का छः और एक्स प्लस छः का डिवाइड करेंगे तो ये एक्स, और टोटल वर्क हो गया एक्स इंटू एक्स प्लस का छः और एफिशिएंसी का डिवाइड कर दीजिए टू एक्स प्लस का सिक्स। तो कितना टाइम लग रहा है बेटा? चार लग रहा है। क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे, एक्स स्क्वायर प्लस का सिक्स एक्स बराबर चार से क्रॉस मल्टीप्लाई करा एट एक्स प्लस का चौबीस, तो यहां से कितना निकल कर आया एक्स स्क्वायर माइनस का टू एक्स माइनस का चौबीस। चौबीस के ऐसे टुकड़े करोगे घटाने पर दो आ जाए, बोले सर छः और चार, और माइनस डोमिनेट कर रहा है तो प्लस वाला बड़ा और माइनस वाला छोटा, तो x बराबर छः आ चुका है, बधाई हो। आपसे पूछा गया है कि P अकेले टंकी को कितना देर लगाएगा? छह घंटे लगाएगा। मजा आ गया, बस आना चाहिए, सीखने को मिलना चाहिए आपको। यही हमारी गणित भी यही कहती है, आप भी यही कहिए। अगला प्रश्न, और कल से फिर टाइम स्पीड डिस्टेंस शुरू हो जाएगा, उसके लिए भी तैयार रहना। पढ़ो यार, अच्छे से पढ़ो। जिनको कमजोरी है, मैथ नहीं आती है, भाई फाउंडेशन ज्वाइन करो, भाई बहन किसी को भी ज्वाइन करा सकते हो। गारंटी यह है कि निराश नहीं होगे आप, इतना मैं आपको भरोसा दिला सकता हूं। एक बच्चा कह रहा है सर गोलू कुमार नाम से पिछले वाले का बीस होगा क्वेश्चन। हाँ बीस होगा बेटा, कहाँ पे होगा, कौन से क्वेश्चन नंबर बता दोगे कि गोलू? क्वेश्चन नंबर बताओ ना बेटा, है ना। हम्म, पिछले वाले में दूसरी पाइप का पूछा है ना, तो पहला पाइप दूसरे से दस घंटे जल्दी भरता है, तो दूसरी पाइप तो तीस घंटे लेगा बेटा। और बाकी कोई माफी गलती हो गई हो तो माफ कर दिया करो गोलू, ऐसे पाप मत चढ़ाया करो बेटा, है ना। गाली वाली दे लिया करो बेटा, कोई ऐसी इशू वाली बात नहीं है ना। हम तो अपना वो उतार रहे हैं कर्मों का फल जो तुम्हें फ्री पढ़ा रहे हैं। हाँ चलिए, एक टंकी को दो पाइपों द्वारा इतने मिनट में भरा जा सकता है, दो पाइपों द्वारा इतना टाइम लगेगा। चलिए, बड़ा पाइप छोटे पाइप के मुकाबले टंकी को सेम टाइप है, बारह घंटे कम, बारह मिनट कम। तो एक पाइप ये हो गया, दूसरा पाइप ये हो गया। बड़ा पाइप छोटे पाइप के मुकाबले बारह मिनट कम लेता है, तो मैं अगर इसको x मान लूं तो ये x प्लस बारह हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ total work x into x plus बारह आ जाता है, वहां एफिशिएंसी आ जाएगी आपकी वही x प्लस बारह और वो x, कोई फर्क नहीं पड़ता। टोटल हो गया भाई, वर्क हो गया x इंटू एक्स प्लस बारह। ये बेसिक करना बहुत अच्छा लगता है, अगर आदत पड़ जाए ना तो काफी आपको सुकून भी मिलेगा, क्योंकि इसके बाद चीजें क्या आसान लगने लगती हैं। अब दोनों मिलकर कितने में, पैंतालीस बटे चार में, क्रॉस मल्टीप्लाई कर लें, सॉल्व कर लें। तो सर जी कितना आ रहा है सर, चार एक्स स्क्वायर बारह और चौके अड़तालीस एक्स बराबर पैंतालीस इंटू दो नब्बे एक्स और पैंतालीस नौ और छः पाँच सौ चालीस। चार एक्स स्क्वायर माइनस का दो पचास बयालीस एक्स और माइनस का पाँच सौ चालीस। दो से काट सकते हो तो काट के देखो, टू एक्स स्क्वायर माइनस का इक्कीस एक्स माइनस का दो सौ सत्तर। अब पाँच सौ चालीस के ऐसे टुकड़े कर दो भाई, घटाने पर इक्कीस आ जाए। दो सौ सत्तर इंटू दो करते हैं, फिर पाँच सौ चालीस के ऐसे टुकड़े करें जिन्हें घटाने पर इक्कीस आ जाए। टुकड़े बता दो, हम्म, पाँच सौ चालीस के दो टुकड़े ऐसे कर दो जिसे घटाने पर, हाँ जिसे घटाने पर क्या आ जाए, इक्कीस आ जाए। बता सकते हो क्या? चलो मैं देखता हूँ सर, नौ इंटू साठ तो नहीं हो सकता, और अठारह, अठारह और बीस भी नहीं है, और घटाने पर इक्कीस आ जाए तो और बताओ सर, तो तीन छः छत्तीस, छत्तीस है, देखते हैं, पाँच सौ चालीस, नौ से निकाल दिया नौ और इससे निकाल दिया चार, छत्तीस, और ये हो जाएगा कितना, पंद्रह, छत्तीस और पंद्रह, क्या बात है, इक्कीस आ रहा है, आ गया। तो सर छत्तीस और पंद्रह आ रहा है, माइनस डोमिनेट करेगा, प्लस वाला बड़ा माइनस वाला छोटा, बटे दो करना पड़ता है, तो x बराबर आपका अठारह आ गया। अभी देखते हैं, आ, बड़ा पाइप टंकी को भरने में कितना, बड़ा पाइप x ही निकालना है अपन को आंसर, एटीन मिनट लेगा।
ठीक है भाई, अच्छा लगत वानी या नहीं लग रहा है भाई? लगना चाहिए, और नहीं लगता है तो इन्हीं क्वेश्चनों को करके जाना है। सर और कुछ कर लें भाई, और कुछ कर लो, आपके पास टाइम है तो। पर जो मैं करा रहा हूं वो सफिशिएंट है, रिवीजन के तौर पे सफिशिएंट है, हाँ बहुत अच्छे से। सर अ-, अरे सर अठारह और तीन भी तो हैं। नेहा बुद्धि लगाओ नेहा, है ना, घटाने पर आना चाहिए बेटा, घटाने पर, समझती हो, सब्ट्रैक्ट करने पर। अठारह और तीन को सब्ट्रैक्ट करने पर इक्कीस आएगा? नहीं आएगा। सर ऐसे क्वेश्चन कैसे करे जाएंगे? दो नल हैं ए और बी, एक टंकी को भरने में जितना समय लेते हैं उससे सत्ताईस मिनट ज्यादा नल ए लेता है। तो ए और बी मान लीजिए एक्स ले रहे हैं, तो ए ले रहा है सत्ताईस मिनट ज्यादा, बी ले रहा है कितना, अड़तालीस मिनट ज्यादा। क्या बात है। तो कभी भी ऐसा क्वेश्चन आ जाए जिससे ए और बी ज्यादा आ रहे हों तो आपका जो आंसर होगा वो अंडर रूट ए बी होगा। खेल खत्म। ये ए है, ये बी है, <clears throat> सत्ताईस और अड़तालीस, तो सत्ताईस और अड़तालीस, तो इसको दे दो सर आप, क्या नाम है, एक सौ चौवालीस, बारह तीन छत्तीस आंसर आ गया। तो ए और बी मिलकर छत्तीस मिनट में भर देंगे। डायरेक्ट है, रूट ए बी कंसेप्ट। हाँ सर आरपीएफ का क्लास कब आएगा? तुम्हें तो, अ, दुर्भाग्य की बात है मेरे भाई कि भगवान ने जन्म तो दिया लेकिन बुद्धि नहीं दी भाई साहब। हाँ बहुत दुर्भाग्य की बात है। सर आप ऐसे क्यों बोलते हो? बेटा आप ये सोचो कि आरपीएफ में क्या ये कंसेप्ट चेंज हो जाएगा क्या? बोलो ना। और तुम ये सोच रहे हो कि इस चक्कर में तुम पढ़ाई नहीं करोगे और तुम्हारा फिर सिलेक्शन भी हो जाए। ये सब बेवकूफी हैं। मैं आपको कई बार क्लैरिटी दे चुका हूं कि अच्छा पढ़ो और क्वालिटी पढ़ो, बस, है ना। कोई पूछे सर उसका हो जाएगा, भाई सब एग्जामों में आते हैं क्वेश्चंस, एएलपी में आ रहे हैं, आपके में भी आएंगे, बस आपको पढ़ने की देरी है, पढ़ लो बस, यही कहेंगे हम तो। नल ए और बी एक टंकी को भरने में जितना समय लेते हैं, वही वाली बात आ गई सर। तो दोनों एक साथ खोलने पर टंकी कितनी देर में भरेगी?
ए उससे 18 मिनट ज़्यादा लेता है और बी, बी किससे, हाँ 40.5 मिनट ज़्यादा लेता है। अब लैंग्वेज में घुमाव भी आ सकता है कि भाई इसके कंपैरिजन में ज़्यादा कम बोल दें, लेकिन अभी ए प्लस बी के रेस्पेक्ट में बोला गया है तो रूट ए बी लेना है। तो ये 36 हो जाएगा, सॉरी ये 9 हो जाएगा, 9 का 3, 81 का 9, 27 minute, 27 minutes. Last question, chapter खल्लास हो जाएगा। फिर करिए इस क्वेश्चन को जवाब दीजिए। ये वही सेम कॉन्सेप्ट है, वो डिस्ट्रक्टर वाला, वो वाला है ना, वही सेम है, वैसे ही करना है कि भाई 10 नल जुड़े हुए हैं, ठीक है सर, 10 नल जुड़े गए हैं, कुछ भरने वाले हैं, जैसे कुछ बनाने वाले थे, कुछ तोड़ने वाले थे। तो बनाने वाला जो है इनलेट जो पाइप है वो 18 मिनट और तोड़ने वाला आउटलेट पाइप 24 मिनट में खाली करता है। टोटल हमने ले लिया 72, 18 चौके 72 प्लस का 4 और ये माइनस का 3। अब सारे के सारे 10 के 10 नल आपका भरने में लग गए तो 40 की एफिशिएंसी, सारे के सारे खाली करने में लग गए तो माइनस का 30। अभी रुकिए, 6 मिनट में भर जाता है, एक साथ खोल दिया जाए तो 6 मिनट में भर जाता है, तो टोटल ओवरऑल एफिशिएंसी कितनी आ गई, 12। ये ओवरऑल एफिशिएंसी आती है जो बीच में रखी जाती है। तो 40 में से 12 गया तो कितना आ गया भाई, 28। और यहाँ पर कितना आ गया भाई, यहाँ पर कितना आ गया, हम्म, ये हो गया सर 18। तो 2 नाम 18 और 14, 9 और 14 आ गया। ठीक है, कट रहा है कि नहीं कट रहा? अरे नहीं, 42 आएगा ना भाई, मैं कहूँ गड़बड़ कैसे हो रही है भाई। इसमें से 12 जाएंगे तो 42 होगा। अरे क्या हो, ये 42 होगा या ये 28 हो जाएगा? ओहो, ये 42 हो गया, ये 28 हो गया, तो 14 तिया बयालीस, 14 दूनी 28, तो 5 रेशो बराबर 10 पाइप्स, एक रेशो बराबर 2, 6 भरने वाली और 4 खाली करने वाली। तो खाली करने वाली पाइप्स 4, भरने वाली पाइप 6। सेम उसी तरह का है, कुछ करना ही नहीं अलग से। ठीक है, चलिए, कैसा लगा पूरा का पूरा सेशन बता दीजिए। संडे को सब लोग 11 बजे तैयार रहना, एएलपी वाले छात्र। संडे को 7 अप्रैल को सुबह 11 बजे क्या लेकर आ रहा हूं, कुछ खास लेकर आ रहा हूं आप सभी लोगों के लिए। क्या बूस्टर प्लान है और कैसे हम उसमें तैयारी करने वाले हैं, चीजें क्या हैं, सब कुछ आपको इससे स्कोर बढ़ेगा। और ये उसी के लिए बनाया भी गया है कि एंड टाइम में क्या कर सकते हैं। 3 बजे आपका एक प्राइम सेगमेंट न्यू पैटर्न के क्वेश्चन कैच the math होता है, डेली प्रैक्टिस होती है, 3 बजे आया करो। हरीश एक्सप्रेस 9-10 बजे, आकाश एक्सप्रेस, Sahil Express 11 बजे, टॉपिक वाइज प्रिपरेशन आपकी चल रही है। एक आपका डेली प्रैक्टिस प्रोग्राम हो रहा है डीपीपी, उस डेली प्रैक्टिस प्रोग्राम में आप सभी लोग catch the math, catch the reasoning, catch the science, तीनों को आप रेगुलर कवर करो और स्कोर बढ़ जाएगा। Quick tricks by Sahil sir application पर आइए, अपने बैचेस से जुड़िए, मैं गारंटी देता हूं इससे बेहतरीन कंटेंट आप कहीं नहीं पढ़ेंगे। आपको बस शुरू करना है। सर मेरा पेपर तो बाद में है, अभी से शुरू करना है। कोई भाई है, बहन है, मैथ सीखना चाहता है, कोई भी एग्जाम की तैयारी आपके इस बैच से हो जाएगी। पढ़ना आपको पड़ेगा, मैं पढ़ाऊंगा अच्छा क्वालिटी। इसी तरह से रेलवे रिकॉर्ड ब्रेकिंग बैच है, सभी एग्जाम के लिए एक बैच, और एडिशनल बेनिफिट्स भी इस बैच वाले बच्चों को मिलते हैं और मिलते रहेंगे। ठीक है, पेड कोर्स में जाना है, आप बैच सेलेक्ट करिए, ज्वाइन पे क्लिक करिए, सबमिट करिए, लिंक आपके पास आएगा। लिंक पे क्लिक करने के बाद बाई नाउ के ऊपर कूपन आएगा, उस कूपन को अप्लाई करना है और कूपन को अप्लाई करते ही डिस्काउंट आपको मिल जाएगा। जुड़िए अच्छे तरीके से। और ये नंबर है आपका व्हाट्सअप नंबर है eight double zero five six six three one zero one. कोई इश्यू आए, कुछ भी आए तो कॉल कर सकते हैं। ठीक है, तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लो, हमारे साथ एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लो और हमारे साथ जुड़ जाओ। तो तब तक के लिए आप लोग सभी लोग ध्यान रखो, पढ़ाई करते रहो। सर सीजीएल के लिए फाउंडेशन, हाँ सीजीएल के लिए भी फाउंडेशन बैच है, मैथ स्पेशल फाउंडेशन बैच, वो आप ज्वाइन कर सकते हो। ठीक है, उसमें पूरा सीजीएल आपका कवर हो जाएगा। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। मिलते हैं आपसे तीन बजे।